नमस्कार दोस्तों, साहित्य सृजन के इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आज के इस ख़ास कार्यक्रम में मैं आपको मिलवाऊंगी एक बहुत ही ख़ास लेखक से और हम बातें करेंगे उनकी लिखी हुई एक बहुत प्यारी किताब के बारे में। तो आपने कभी देखी है कोई ऐसी किताब कि जिसके पन्ने पलटें तो संतूर की मीठी धुन सुनाई दे और और हर सफ़े पर, हर सफ़े के साथ चलाए कोई लोक संगीत, ठुमरी या रागदारी की कोई बातें या किसी पन्ने पर रंग संगीत हो, सिनेमा की बातें हों। चलिए, मैं बहुत ज़्यादा पहेलियाँ नहीं बुझाती हूँ और आपको मिलवाती हूँ आज के मेहमान से। तो विनय जी आ, हमारे साथ हैं विनय उपाध्याय जी। विनय जी, आपका स्वागत है स्टूडियो में।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत स्वागत आपका भी और हमारे सभी दर्शकों का भी।
तो दोस्तों, मैं बातचीत शुरू करने के पहले विनय जी के बारे में आपको थोड़ा सा बताना चाहती हूँ। वैसे तो सब इनके लिए इन, इनसे जानते होंगे, इन्हें परिचय के मोहताज नहीं है, पर फिर भी विनय जी बहुत ही जाने माने उद्घोषक हैं, जर्नलिस्ट हैं, लेखक हैं और सबसे बड़ी चीज़ है कला समीक्षक हैं। इन्होंने भारत की संस्कृति को कई कई तरीकों से सहेजा है। तो आज हम जिस किताब की बात करेंगे, सफ़ा पर आवाज़, वो इस इसका एक छोटा सा हिस्सा कह सकते हैं। तो विनय जी बताइए आप इस पहले तो इस किताब का ही थोड़ा सा परिचय दें, फिर मैं बताती हूँ अगला सवाल।
जी जी। अनुता जी, लगभग मेरे 30-35 साल के कैरियर में जहाँ से मैंने सांस्कृतिक पत्रकारिता शुरू करते करते यहाँ तक पहुँचा, तो दरअसल कदम दर कदम आगे बढ़ते हुए जो शख्सियतें मेरे जीवन में मेरे हिस्से आईं इस काम को करते हुए, तो उनसे बातचीत का मुझे बहुत मौका मिला पत्रकारिता के दौरान भी और अपनी निजी दिलचस्पी और रुझानों की वजह से भी। तो इनसे बातचीत करने के मुझे जो मौके मिले इस दरमियान, उन तमाम बातचीतों को बरसों से मैंने सहज कर रखा था और फिर एक दिन अचानक ऐसा लगा कि इन्हें किताब की शक्ल में ये शाया होना चाहिए और एक गुलदस्ता इस तरह का तैयार होना चाहिए। लिहाजा इसी बरस आईसेक्ट प्रकाशन ने मेरे इस प्रस्ताव को स्वीकार किया और लगभग 400 पृष्ठों की ये किताब मुकर्रर हो सकी।
वाह! तो मैं मैंने ये किताब पढ़ी है, तो मैं दर्शकों आपको बताती हूँ कि ये किताब दरअसल तकरीबन चालीस शख्सियतों से विनय जी की बातचीत है और ये कोई आम इंटरव्यू नहीं है, ये ये समझिए कि तसल्ली से, तफसील से बैठकर किया हुआ एक विमर्श है। जब आप इस किताब को पढ़ेंगे तो शायद आप समझेंगे कि ये ये किस तरह से इसका कंटेंट जो है वो साहित्य को कला से जोड़ता है। तो मैं विनय जी से अगला सवाल करती हूँ। विनय जी, ये बताइए कि जैसे मैंने इस किताब में पढ़ा तो इसमें नीरज से लेके और आज के बहुत सारी शख्सियत थी, आप ही बेहतर बताएंगे।
जी। जी।
तो ये 40 इंटरव्यू चार दिन या चार महीनों में तो नहीं हुए होंगे, बहुत लंबा एक सफ़र तय किया होगा आपने।
जी जी।
तो बताइए कब से शुरू किया पहला और अब तक?
हाँ अनुता जी, <clears throat> इसमें जैसा कि आपने कहा कि इसमें चालीस शख्सियतें हैं और साहित्य और कलाओं की बात आपने बीच में कही कि साहित्य और कलाओं की विभिन्न जो विधाओं में काम करने वाले लोग हैं उनके पूरे के पूरे जीवन यात्रा से गुजरे हुए अनुभवों को अपने प्रश्नों के जरिए उलझने की कोशिश मैंने की है। तो जैसा कि आपने कहा कि यदि हम साहित्य के कॉर्नर की बात करें तो वहाँ बैठे हुए नज़र आते हैं गोपाल दास नीरज, अली सरदार जाफरी, महाश्वेता देवी, चित्रा मुदगल।
जी।
और यदि हम उससे आगे बढ़ें और यदि हम रंगकर्म की बात करें तो वहाँ मोहन आगाशे भी उसमें दिखाई देते हैं, जयंत देशमुख दिखाई देते हैं, हबीब तनवीर वहाँ पर मौजूद हैं, आशुतोष राणा भी हैं जो रंगमंच और सिनेमा की साझेदारी के साथ उभरे हुए एक सितारे हैं। इस तरह से नृत्य की बात करें तो लता मुंशी हैं। और यदि हम उससे अलग हटकर बात करें संगीत की तो किशोरी अमोनकर से लेकर गिरजा देवी और उसके बाद लता मुंशी तक, तो एक तरह से एक बड़ा विन्यास इसमें समेटने की कोशिश की है। तो आप देखिएगा कि लगभग बात जैसे मैंने की कि लगभग तीस पैंतीस बरसों की यह यात्रा है। तो अब देखिए बड़ा ही मतलब दिलचस्प है, यदि मैं अपने पिछले पन्ने पलटता हूँ यादों के तो मुझे अचानक लगता है एक सुबह मुझे अचानक याद आती है जब गोपाल दास नीरज से बातचीत करने के लिए मैं बिल्कुल एक बड़ी ललक से भरा हुआ था और कैसे वो बातचीत मुकर्रर हुई, वो संभव हुई।
जी।
इस तरह से किशोरी अमोनकर को याद करता हूँ तो ढलती हुई सी गोधूली बेला थी, वे संध्या पूजा करने के बाद अपने होटल के कमरे से बाहर आई थी। मैं प्रतीक्षा कर रहा था और कैसे किशोरी अमोनकर ने मुझसे एक भरपूर बातचीत की। तय तो ये हुआ था कि सिर्फ आधा घंटा बातचीत होगी, लेकिन मैं देखता हूँ कि कब ढाई घंटे गुजर गए पता ही नहीं चला। ऐसी कभी बचपन में एक ख्वाब आया था कि शोले के डायलॉग लिखने वाले जावेद अख्तर से कभी मुलाकात होगी क्या, लेकिन ये हुआ कि मुलाकात क्या हुई, मतलब एक भरा पूरा सानिध्य मुझे उनका मिला और जावेद साहब से इस तरह से बातचीत हुई।
जी।
अली सरदार जाफरी का जब मैंने एक उनका एक वतन परस्ती का गीत मैंने जब एक वतन का राग कार्यक्रम में मैंने चुना था, मुझे लगा था क्या मैं अली सरदार जाफरी से कभी मिल पाऊँगा, लेकिन अली सरदार जाफरी इसी भोपाल की लेकव्यू अशोका अशोका होटल के एक दोपहरी में मेरे साथ वक्त अपना साझा करते हैं। तो देखिए बड़ा सपनीला सा लगता है, लेकिन कहते हैं अक्सर कि जिन आँखों में सपने होते हैं ना, उन्हीं आँखों में भविष्य होता है।
वही। बिल्कुल।
तो दरअसल मेरी आँखों में कुछ सपने थे ऐसे इस सांस्कृतिक पत्रकारिता को करते हुए भी, और मेरे निजी संस्कार और रुचियां भी बराबर टकराती रहीं इस ख्वाब से।
जी।
तो एक दिन ये सब कुछ हुआ, इस तरह से बहुत सारे लोगों से बातचीत मुमकिन हो सके।
बिल्कुल।
जी।
आ, मुझे लगता है पिछले दिनों मैंने भी किसी काम के ऐसे सिलसिले में लोगों से बात की, तो मुझे ये लगा कि जो बात जब अच्छी मतलब मुकम्मल कब होती है, जब वो दो तरफा होती है।
हम्म।
यानी आप मुझ मतलब इस किताब को मैंने तो पढ़ा है, लोग पढ़ेंगे तो समझेंगे कि ये किताब कोई और इंटरव्यूअर नहीं कर सकता था। तो आपका ज्ञान, आपकी नॉलेज, आपका, आपकी दिलचस्पी शायद इसने ही इतने बड़े रास्ते खोले।
हम्म।
तो ये आपके मुंह से आप नहीं कहेंगे ज़्यादा, लेकिन मुझे लगता है कहें, लोग समझें कि कितना ज़रूरी है खुद को उस दरिया में डालना अगर आपको तैरना है तो।
<laughs> हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
तो
अ, देखिए, दरअसल होता यह है कि यदि आपके रुझान यदि किन्हीं विषयों के पास, कलाओं के पास यदि ठहरते हैं जाकर, तो फिर वहीं से दरअसल आपके प्रश्न भी शुरू होते हैं, आपका कौतूहल भी वहीं से जागना शुरू होता है।
जी। जी, बिल्कुल।
और फिर आपको लगता है कि सारी चीज़ें ऐसी हैं कि इनके रहस्यों के पर्दे जितने आपके सामने से हटते जाएं, आपको लगता है आनंद उतना आपके साथ आएगा और एक सच दरअसल आपके पास पहुंचेगा। तो यूँ तो मैंने आपको कहा कि दरअसल मेरी पारिवारिक पृष्ठभूमि कुछ ऐसी रही अनुलता जी कि मेरा परिवार जो है वो लोक कलाओं में बड़ा दिलचस्पी रखने वाला और एक संस्कारों से भरा हुआ परिवार रहा।
जी।
मेरे जो ताऊजी थे वो उन्हें इसी निमाड़ की लोक संस्कृति पर बड़ा गहन अध्ययन शोध करने के लिए पद्मश्री की उपाधि से उनका अलंकरण हुआ। पद्मश्री रामनारायण उपाध्याय, हम सब गौरवान्वित हैं कि हम उस परिवार से वाबस्ता हैं। मेरी माँ लोकगीतों को समझने वाली, गाने वाली, अपनी किस्म की एक अलग गृहिणी रही। तो बताती हैं कि मैं अपनी पांच जो हैं वो हम सब लोग देरानी जेठानियाँ थीं, लेकिन मैं ब्याह के आई तो मेरे ससुर मुझे इसलिए ज़्यादा प्यार करते थे कि मेरे साथ मेरा कंठ भी था और मेरी स्मृति में कुछ लोकगीत भी थे जो वो अपनी मायके से माँ से लेकर आई थी। तो देखिए कि बचपन में माँ की गोद में खेलते हुए, किलकारियाँ भरते हुए, पता नहीं वो आवाज़ें कहाँ पहुँची कि कान से मेरी रूह तक पहुँची।
बिल्कुल।
जब मैं सयाना हुआ तो मैंने देखा कि संगीत के प्रति, साहित्य के प्रति, यानी शब्द की परंपरा के प्रति मेरे भीतर एक अलग किस्म का संस्कार जागा।
जी।
और फिर ये हुआ कि मैं अपनी पढ़ाई करने के बाद जब कैरियर की तलाश कर रहा था तो देखिए कि मेरे सामने यही आया। इस भोपाल में आ, आ, आते हुए एक यात्री के रूप में, सैलानी के रूप में मैं भोपाल आया था और यही मेरे प्रारब्ध, मेरे नियति से जुड़ गया और मेरे भविष्य का एक, मैं कह सकता हूँ कि एक ऐसा आसमान खुला भोपाल में कि जहाँ पर संस्कृति के इतने सारे रंगों से सराबोर होने का सौभाग्य मुझे मिला। तो ये सारी जो चीज़ें थी, और जब मैंने पत्रकारिता शुरू की यहाँ के अखबारों में, और तब मुझे जब ये काम करने का मौका मिला तो यही भारत भवन, यही रविंद्र भवन, यही जनजाति संग्रहालय, ये सारी की सारी चीज़ें मेरी जैसे रोज़मर्रा की मेरी दिनचर्या में शामिल हुई।
जी।
लेकिन मैंने ये देखा कि ये जो मंच पर गाकर मल्लिकार्जुन मंसूर चले जाते हैं, ये क्या छोड़ जाते हैं आपके साथ?
हम्म। जी।
यानी मल्लिकार्जुन मंसूर अगर तिलक कामोद की एक बंदिश गाकर जाते हैं तो तिलक कामोद मेरे भीतर ठहरती है कि इसके सुर तो मेरे बीच रह गए हैं, लेकिन मैं जानूं कि ये किस घराने से ताल्लुकात रखते हैं मल्लिकार्जुन मंसूर, और तिलक कामोद में ऐसी ऐसी क्या रूहानी शक्ति है इसके सुरों में।
जी।
तो वो दिलचस्पियां मुझे मल्लिकार्जुन मंसूर के पास ले गई। कुमार गंधर्व को जब मैंने मालवा के लोक संगीत में रचे बसे कबीर के पदों को गाते हुए मैंने सुना तो मुझे लगा कि कुमार जी यूँ तो एक अलग शास्त्रीय संगीत का संस्कार लेकर आने वाले एक गायक रहे हैं, लेकिन जब मालवा में आकर बसते हैं देवास में, तो मालवा के लोक संगीत को चुनते हैं। तब मेरे लिए ये सवाल बहुत होता है कि शास्त्रों लोक किस संधि पर उनके कंठ में जाकर ठहरा हुआ है। अब ऐसे सवाल मेरे भीतर जागने लगे। ये सवाल ही दरअसल मुझे एक सच की रोशनी के पास ले गए और मेरे भीतर ये भाव जागा कि कलाओं के मर्म को अगर मैं ठीक से नहीं समझा तो मैं सांस्कृतिक पत्रकारिता नहीं कर सकता।
जी।
तो एक तरफ तो मेरे पेशे की सौगंध कसम थी, उसकी चुनौतियां थी, और दूसरी तरफ से निजी तौर पर निखरने और परिष्कृत होने का भी मेरे सामने एक फलसफा था।
जी जी।
तो दरअसल ये बातचीतें इस तरह के दोहरे दबाव के साथ ये बातचीतें हुई और क्या ही दिलचस्प अनुभव मेरे इन बातचीतों के साथ जुड़े हुए हैं। ये सौभाग्य की बात है कि जब पिछला जो कोरोना की आपदा आई और हम सब लोग एक कठिन दौर से गुजरे, तब जो बहुत सारा वक्त मिला, तब मैंने तय पाया कि मैं अपनी उन के उन कागज़ों के पास जाऊं, अपनी वो पुरानी रखी हुई रिकॉर्डिंग के पास जाऊं, जहां पर कि मैंने ये इंटरव्यूज़ लंबे सारे बहुत सारे किए हुए थे। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें संभव हुई।
वही मैं बोल रही हूँ ना कि सोचिए आप, आपने कैसेट का जिक्र किया कि कैसेट से लेकर के आज के डिजिटल तक इतना लंबा सफ़र है इन इस बातचीत का। तो हमारे लिए तो ये कहूँगी कि हम पाठकों के लिए तो ये एक ऐसी चीज़ आपने रच दी है कि कि जैसे घर में ना डाइनिंग टेबल पर कोई मिश्री की कटोरी रखी हो, आप चलते फिरते जाएं और उसमें से एक पक्की लगाएं, मुंह मीठा कर जाएं।
जी। जी।
तो इसमें क्या, क्योंकि ये अलग अलग शख्सियतें हैं इसमें और आपने इसके हिस्से भी बहुत ही खूबसूरती से किए हुए हैं, जो जैसे मैं दिखाना चाहूँगी शायद इस किताब को ना, बहुत सुंदर कवर है इसका और जो शायद आपका टेस्ट दिखाता है, और प्लस इसमें एक ये चीज़ है कि इसका जो इंडेक्स है वो भी बहुत बहुत अच्छी तरह से आपने बांटा है कि जो अनुक्रम है इसमें आपने शब्द, स्वर, लय, छवि, रंग और बिंब की बात की है।
जी जी। हम्म। हम्म।
मतलब आप सोचिए कि कितना बड़ा कैनवस था जो आपने रंगों से रंग दिया।
हम्म हम्म। जी हाँ।
तो मुझे इसकी जो हर रंग की, मतलब जो सारे गामा से लेके जो रंग हैं या इंद्रधनुषी, इनके बारे में बताइए कि कैसे मुकम्मल हुई।
जी जी जी। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ।
इंटरव्यू तो मैं समझ गई कि आपने बातें की, अब उस बातों को कागज़ पे उतारना और ये डॉक्यूमेंटेशन।
जी जी। आ, बिल्कुल, बड़ा अच्छा सवाल किया आपने लता जी।
जी।
और दरअसल इस तरह से मैंने सोचा नहीं था, लेकिन जब ये किताब बन ही गई तो एक दृष्टि देने की बात है कि किताबों में इंटरव्यूज़ को कैसे रखा जाए। तो मेरे सामने ये था कि हो सकता है कि मैं कुछ पाँच सात संगीतकारों के इंटरव्यूज़ रख दूं और एक छोटी किताब कर लूँ। मेरे पास बहुत सारे साहित्यकारों के इंटरव्यूज़ थे, तो मुझे लगा कि हो सकता है कि मैं ऐसा करूं कि एक शब्द संवाद नाम से कुछ ऐसा बनाऊं किताब और उस तरह से करूं। लेकिन मैंने कहा, मैंने ऐसा सोचा मेरे भीतर कि दरअसल हम यदि साहित्य की बात करते हैं तो उसके साथ संस्कृति भी आती है।
बिल्कुल।
संस्कृति की बात करते हैं यानी कलाओं की बात करते हैं तो उसमें भी साहित्य चला आता है। तो क्यों न साहित्य और कलाओं के बीच में अंतर संबंधों के विमर्श की एक किताब इस तरह से बन जाए।
जी।
इसलिए मैंने एक ही जगह पर यह तय पाया कि मैं साहित्यकारों और संस्कृति कर्मियों की, यानी विभिन्न विधाओं में काम करने वाली विभूतियों की बातचीत को एक साथ रखूँ और फिर उस तरह से देखूँ कि पूरी की पूरी हमारी भारतीय कल्चर में साहित्य और कलाओं के बीच में एक क्या अंतर संबंध जाकर ठहरता है।
हम्म।
तो आप यदि इस किताब को देखेंगे तो कितना अच्छा लगता है। जब हम रज़ा का इंटरव्यू पढ़ते हैं तो सिर्फ एक चित्रकार रज़ा का इंटरव्यू नहीं होता, रज़ा उसमें अपने साहित्यिक दिलचस्पियां रखते हैं, अपने साहित्यिक रुझानों को भी रखते हैं और एक आध्यात्मिक परंपरा जो उनकी शून्य से लेकर, बिंदु से लेकर नाद तक खुलती है, वो जैसा कि व्याख्यायित करते हैं अपने चित्रों को कि मैं बिंदु से नाद की ओर जाता हूँ, यानी अंधकार से प्रकाश की ओर जो जीवन गतिमान होता है उसकी बात करता हूँ।
बिल्कुल। जी। जी।
यदि मैं किशोरी अमोनकर की बात करता हूँ तो सिर्फ वो रागदारी पर बात नहीं करती है, वो अपने कुछ प्रिय रागों का हवाला नहीं देती हैं। जब वो बातचीत करते हैं तो पूरी की पूरी एक पूरी हमारी साहित्य और दर्शन की और संस्कृति की परंपरा उसमें रिफ्लेक्ट होती हुई नजर आती है।
बिल्कुल।
हबीब तनवीर की बातचीत अगर आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि हबीब जी कैसे छत्तीसगढ़ की लोक संस्कृति की बात करते हुए और थिएटर की बात करते हैं, और ये वही हबीब तनवीर हैं जो बिल्कुल स्थानिकता को लेकर चलते हैं, वहाँ के नाचा को लेकर चलते हैं, छत्तीसगढ़ी बोली को लेकर चलते हैं। और एडनबरा फेस्टिवल लंदन में जाकर चरणदास चोर 25 नाटकों के बीच में एक प्रथम विजेता के रूप में घोषित किया जाता है।
जी, जी।
तो क्या है कि ये जो बातचीत है पूरी मंगलेश डबराल की बातचीत है। अब मंगलेश डबराल एक पोएट हैं, लेकिन ये कम लोगों को पता है कि मंगलेश डबराल खुद बहुत अच्छा गाते भी थे, है ना।
जी, जी।
अपने लोकगीत माँ के बहुत सारे उनके साथ जो बचपन में माँ की आवाज़ में सुने हुए गीत, और मेरे इंटरव्यूज में उन्होंने बातचीत की है।
बातचीत की आपने।
जब मैं संगीत और कविता की बात करता हूँ तो मंगलेश डबराल इतनी ज़मीनी बात उसमें शेयर करते हैं। तो ये किताब दरअसल साहित्य और कलाओं के बीच में अंतर संबंधों की पड़ताल करने वाली किताब है। और मुझे इस बात की खुशी अनुलता जी आपसे साझा करते हुए कि इस किताब के पहले संस्करण के बाद ही इतने सारे लोगों ने इस किताब पर लिखा है, इसकी रिव्यू आई है और सारे लोगों ने उस बातचीत को, उस वॉइस को पकड़ने की कोशिश की है जो दरअसल मेरी भी इच्छा थी और इस तरह से किताब में आई है।
अच्छा, जी। जी, जी। ये ये किताब और बल्कि जब इस किताब की बात हुई है, आपने लोगों के पढ़ने की बात की, तो मैं बताना चाहूँगी कि इस किताब का दूसरा संस्करण भी आ गया है। तो ये बहुत खुशी की बात है कि अ, हमारे साहित्य को इस तरह डॉक्यूमेंट किया जा रहा है और लोग इसको पढ़ रहे हैं, पढ़ना चाहिए।
जी जी।
अ, मुझे लगता है ये ये किताब कहाँ उपलब्ध हो पाएगी लोगों को कि मैं चाहूँ कि लोग पढ़ें, आसानी से पहुँचे लोगों तक।
जी आ, <laughs> नहीं बिल्कुल बिल्कुल दर्शकों का ये अधिकार है जानने का और हमारा फ़र्ज़ भी है कि उनको ये बताएं।
जी। जी।
आईसेक्ट पब्लिकेशन भोपाल ने इसको प्रकाशित किया है और अमेज़ॉन पर भी उपलब्ध है और बुक स्टॉल्स पर भी उपलब्ध हैं। और अगर इन जगहों पर भी अगर आप सफल न हो तो मैं हाजिर हूँ, अनुलता जी भी हैं यहाँ पर, तो ये किताब ज़रूर आपको दर्शकों पढ़नी चाहिए, ऐसे मैं आप सबसे दरख्वास्त करता हूँ।
हाँ, क्योंकि मुझे क्या लगता है कि ये किताब सिर्फ जो जो कला से जुड़ चुका है या जो बहुत जानकार है, ये उसके लिए नहीं है। जो जानना चाहता है, जिसके अंदर जिज्ञासा है। देखिए, आपने तो तारों को छू लिया, सबके हाथ इतने लंबे नहीं होते, तो हम लोग क्या करें ना, हम तो आपके ही कंधे पे चढ़ के छू सकते हैं।
जी जी।
तो ये ये एक बहुत बड़ी, ये एक तोहफ़ा है मुझे लगता है सबके लिए, ये इस तरह की किताब।
अनुलता जी, इस किताब के साथ में यूँ तो बहुत सारे आयाम हैं जो इस किताब से निकलते हैं, लेकिन अभी हुआ ये कि जब ये पत्रकारिता के नए विद्यार्थियों के पास जब ये किताब पहुँची तो बहुत सारे हमारे वरिष्ठ पत्रकारों ने भी और उन नौसिखिए हमारे पत्रकारों की उस नस्ल ने भी मुझ तक ये बात पहुंचाई कि दरअसल ये किताब सर संवाद की कला हमें सिखाती है कि साक्षात्कार लिए कैसे जाएं।
जी। जी। बिल्कुल।
जब इन विभूतियों से आप बातचीत करने के लिए जाते हैं तो एक तो साहस आपका वैसा चाहिए जो बहिरंग में होता है, एक बाहरी साहस की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन एक भीतरी साहस होता है। वो भीतरी साहस होता है कि आप एक विभूति आपके साथ, एक शिखर आपके सामने बैठा हुआ है और अब आप उनसे सवाल करने जा रहे हैं, तो आपके पास में कुछ यक्ष प्रश्न हमेशा होना चाहिए।
जी। बिल्कुल।
ऐसे प्रश्न जो उस व्यक्ति को इस तरह से मजबूर करने करने के लिए विवश कर दें कि वो जवाब देने के लिए जैसे बरसों से प्रतीक्षित थे कि एक प्रश्न मेरे पास आए और ये जवाब मैं उनको दूं।
जी।
तो कई बार इंटरव्यूज़ के दौरान यही हुआ कि यूं तो मुझे 15-20 मिनट का वक्त कई बार लोगों ने दिया, लेकिन मेरी बातचीत हमेशा उनके पास एक डेढ़ घंटे, दो ढाई घंटे तक जाकर पहुंची।
हम्म।
वो शायद इसलिए संभव हो पाई कि मेरे ज़खीरे में बहुत सारे सवाल थे।
जी।
तो मैं हमेशा ये कहता हूँ कि उत्तर तो इस संसार में हमेशा मौजूद है, प्रश्न को उसके पास ठीक से जाने की ज़रूरत हुआ करती है।
प्रश्न।
जैसे अनुलता जी ये सवाल मुझ तक पहुंचा रही है।
<laughs> वही मैं, मेरे एक सवाल का आपने एक्चुअली पहले ही जवाब दे दिया। मुझे ये लग रहा था कि जैसे आपने जब शुरुआती दौर पे जब मैं इंटरव्यू किए होंगे तब आ, इतने मंझे हुए तो नहीं होंगे, आपने भी सीखते सीखते ही सीखा होगा, इंसान हर दिन सीखता है।
जी। <laughs> बिल्कुल, अभी भी मैं अभी भी लगता है मैं स्टूडेंट हूँ। जी
जी जी जी। तो जो पहली बार बात की होगी तो आप भी डरते सहमते गए होंगे। तो अभी हालांकि आपने बताया कि माँ से सीखा आपने ना, तो मुझे नहीं लगता कि आप पहले इंटरव्यू में भी उतने कच्चे रहे होंगे, लेकिन फिर भी तो आपको पहुंचने में तकलीफ़ें हुई होंगी कि लोग बात करने को शायद तैयार ना हो, कि अब आज तो देखिए आप किसी की भी कोई भी शक, आप भोपाल हमारी ऐसी एक शहर है कि जहां लोग आते रहते हैं, आपको मौका मिलता रहता है, और नाम हुआ कि विनय उपाध्याय जी बात करेंगे तो सब हाँ कर देते हैं।
जी।
पर कभी तो हुआ होगा कि आपको थोड़ा स्ट्रगल करना हुआ होगा कि
बेशक बेशक, ये ये बात तो मेरे मन की आपने की और मैं अब जब आप ये कह रही हैं तो मैं मैं सोचने के लिए मजबूर हो रहा हूँ कि वो शुरुआती दौर था मेरा जब पत्रकारिता मैंने शुरू की थी। यूँ तो सवाल पत्रकारिता के पेशे में आने के पहले भी मेरे भीतर ऐसा था कि मैं बहुत सारे सवालों के साथ लोगों के साथ पेश आता था, लेकिन उसके बावजूद मैंने देखा कि जब मैं पहली बार इंटरव्यू करने के लिए गया तो वो मेरा पहला इंटरव्यू यहाँ पर था असगरी बाई से।
असगरी बाई हमारी ध्रुपद की एकमात्र मध्य प्रदेश की ऐसी गायिका रही, टीकमगढ़ में रहती थी और वो राज दरबार की गायिका रही और यहाँ पर वो आई और उनको मध्य प्रदेश शासन के संस्कृति महकमे ने शिखर सम्मान के लिए चुना था। तो शिखर सम्मान तो लेना था, लेकिन भारत भवन में फिर उनके एक गायन की सभा भी थी। तो मुझे मेरे एडिटर ने कहा कि भाई असगरी बाई आई और तुमको उनसे बातचीत करनी है। तो अब देखिए कि मेरे लिए पत्रकारिता का बहुत लंबा अंतराल नहीं बीता था और ध्रुपद संगीत जो है, जो कि यहाँ पर जो है ध्रुपद केंद्र शुरू हो चुका था, तो ध्रुपद के बारे में इतना मालूम हुआ कि संगीत की हमारी एक ऐसी आदिम विधा है जो कि दरअसल कहते हैं कि भारतीय संगीत की तो गो गंगोत्री ही माना जाता है।
हम्म। बेशक।
वहीं से सारी हमारी चीज़ें शुरू हुई। उसके बाद हमारा ये ख्याल के घराने तैयार हुए और उसके बाद बाकी सारी चीज़ें विकसित हुई संगीत की।
जी।
तो अब मुझे पहले तो ध्रुपद को समझना है और ध्रुपद के बाद सारे जो ध्रुपद के घराने उनको, और फिर उसके बाद में असगरी बाई। अब ये सारी चीज़ें जब तक मेरे पास नहीं हुई तो मैं असगरी बाई से कैसे बातचीत कर सकता हूँ। लेकिन फिर मैंने हुआ कि मैंने लगभग एक दो घंटे तक ध्रुपद को पढ़ा, असगरी बाई के बारे में जाना और फिर होटल पलाश में वो रुकी थी दोपहर में। तो मैं दोपहर में उनके पास गया और मैंने असगरी बाई से बातचीत शुरू की। अब उस समय जाहिर है कि सबसे पहले आमतौर पे सवाल ये होता है कि असगरी बाई से ही जैसे आमतौर पर होता है कि कि आप बताइए कि आपकी यात्रा कैसे रही और आपने कहाँ से शुरू किया इस तरह से।
कैसी रही है? जी। जी।
लेकिन ये मेरा एक निजी संस्कार शुरू से रहा कि जब भी मैं किसी के पास बातचीत करने के लिए जाता था, वो अभी तक भी अनुलता जी मैंने कायम रखा है कि मैं हमेशा ये समझता हूँ कि एक बड़ा तपस्वी साधक मेरे सामने बैठा है, तो मैं पत्रकारिता का अहंकार लेकर उनके पास ना पहुँचूँ।
जी। बेशक।
जैसे कि आमतौर पे मीडिया की पेशकश होती है, ये एक अजीब किस्म का अहंकार से आप भर के चाहते हैं, आप अजीब किस्म से हाथ मिलाना चाहते हैं कि I am from सच, मैं वहाँ से हूँ, उस अखबार से हूँ। मैं हमेशा कोशिश करता था कि उनके चरणों में बैठूँ, मैं हो तो मैं उनका प्रणाम करूँ और उनको कहूँ कि मैं एक छोटा सा विद्यार्थी हूँ, एक अलग बात है कि मैं इस अखबार से आया हूँ और कुछ सवाल मेरे बचकाने हैं, कुछ ऐसे हो जाएँ तो माफ़ कीजिएगा, लेकिन मैं सवाल। अब ऐसा करने से सबसे पहले तो ये कि आपको आशीर्वाद ही आप तक पहुँचता है और फिर उसके बाद में अगर आप अपनी थोड़ी सी कच्ची पक्की समझ के साथ भी पेश आते हैं तो क्षमा के पात्र आप होते हैं। तो मैंने ऐसा शुरू किया। तो असगरी बाई से जब मैंने बातचीत शुरू की तो असगरी बाई जो हैं वो थोड़ी नॉस्टैल्जिक हो गई, थोड़ी सी अपने अतीत में गई, थोड़ी सी कुछ अपनी यादों के साथ पहुंची और उस वक्त को याद करने लगी जब राज दरबार में वो गायिका होती थी। वहाँ से चलकर यहाँ तक की यात्रा, आने वाली दुश्वारियाँ जो उनके जीवन में थी, और मुझे वो, मुझे लगा कि मैं ध्रुपद संगीत पर तो बात करूँ, लेकिन अब मेरे लिए दरअसल ये हो गया कि असगरी बाई की ज़िंदगी के पिछले जो पन्ने थे, उनके जो पोशीदा पहलू थे, उनके वो कॉर्नर्स जिनको कभी किसी ने नहीं छुआ था, दरअसल वो मैंने छूना शुरू कर दिया।
उनको। जी जी।
असगरी बाई का वो एक्सक्लूसिव इंटरव्यू मेरे पास आया, तो वो छपा लगभग चार कॉलम में बड़ा, लेकिन बहुत सारी बातचीत मेरे पास बाकी रह गई।
हम्म।
फिर वो कला वार्ता के अंक में छपी। इस तरह से ये सिलसिले आगे बढ़ने लगे।
वाह।
अब ये सिलसिला मुझे तो लगता है कि चलता रहे, लेकिन समय की बहुत पाबंदी है, तो मैं ये कहूँगी कि दिल तो नहीं भरा, पर जैसा कि कहते हैं कि प्यास अगर बाकी हो तो दोबारा मिलने की जुगत जमानी पड़ती है, तो हो सकता है कि हम फिर मिलें। और मैं एक बार विनय जी का फिर से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, इसलिए नहीं कि उन्होंने ये इंटरव्यू दिया, बल्कि इसलिए कि उन्होंने सफ़ा पर आवाज़ जैसी एक खूबसूरत किताब लिखी और हम तक पहुँचाई। एक सहेजे जाने लायक एक डॉक्यूमेंट, एक बहुत प्यारी किताब है। और मैं चाहूँगी ये और और लिखें इस तरह की किताबें, हम आने वाली पीढ़ियों के लिए एक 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 बहुत अनमोल तोहफ़ा है, ये देना चाहिए, ये इनका फ़र्ज़ है, जो जो बेहतर पढ़े लिखे लोग हैं, जो जानते हैं, तो इनका हाथ थाम के जिससे पीढ़ी आगे बढ़ती जाए।
जी जी जी।
तो विनय जी बहुत बहुत शुक्रिया, आप सब पढ़िए इस किताब को <laughs> और हमारा आभार।
जी दर्शकों, मैं ये कहना चाहूँगा कि बातें रही अधूरी, बिछड़ना पड़ा हमें, आए भी इत्तेफाक मुलाकात की तरह। तो ये मुलाकात के सिलसिले बने रहेंगे। अनुलता जी, आपने इस किताब के बहाने जो बातचीत की, दर्शकों तक निश्चित रूप से साहित्य और कलाओं को लेकर कुछ बातें, कुछ तृष्णगियाँ पहुँची होंगी और इन तृष्णगियों को अगर पूरा करना चाहते हैं तो ये किताब आपकी प्रतीक्षा कर रही, आप ज़रूर हासिल करें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
बिल्कुल, नमस्कार।